हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel Cybotech education group में। जावा का ये दूसरा वीडियो है जिसमें आज हम लोग सीखेंगे कि कैसे आप जावा में किसी इंटीजर का इनपुट लेके आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि वो इंटीजर इवन है या ऑड है। लेकिन यहाँ पे इस प्रोग्राम में मैं इफ़ स्टेटमेंट के जगह पे switch case statement का इस्तेमाल करूँगा। देखिए, कुछ बेसिक चीज़ें हैं, पहले मैं उसको डील कर दूं। अगर कोई एक वेरिएबल नम है और उसके अंदर जो वैल्यू है अगर वो इवन है, सम संख्या है, तो निश्चित रूप से अगर उसमें हम दो से डिवीजन ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो रिजल्ट ज़ीरो ही आएगा, वो ज़ीरो के इक्वल होगा। सिमिलरली अगर नम का वैल्यू ऑड होगा, ऑड होगा ना, तो उस केस में दो से रिमाइंडर, दो से डिवीजन के बाद रिमाइंडर जो है वो वन आएगा। तो ये बेसिक, ये जो बेसिक लॉजिक है ये हम लोगों को ध्यान में रखना है। और उसके बाद आइए देखते हैं कैसे कोडिंग लिखना है। देखिए यहाँ पे मैं इंपोर्ट कर ले रहा हूँ Java dot util dot scanner class को, ओके। और यहाँ पे मैं सपोज मैं क्लास बना रहा हूँ क्लास टेस्ट, ये तो मैंने यहाँ पे क्लास बंद कर दिया, ये एंड हो गया, end of the class test. और इसके अंदर मैं लिख दे रहा हूँ पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, जहाँ पे स्ट्रिंग आर्क्स जो है वो एक पैरामीटर है, आर्क्स की जगह पर आप ए बी सी डी कुछ भी ले सकते हैं। ये आपका एंड हो जाएगा, end of the main method, main method, okay. अब यहाँ पे देखिए आपको एक वेरिएबल बनाना होगा नम नाम का, या किसी भी नाम का आप बना सकते हैं, जिसमें आपको यूजर से एक इंटीजर का इनपुट लेना है और एक स्कैनर, चूंकि स्कैनर क्लास का यूज करना है तो इससे मैं एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूं एससी नाम का, new scanner system dot in, okay. अब यहां पे मैं मैसेज प्रिंट कर रहा हूं system dot out dot print L N enter any integer, और नम में मैं एससी ऑब्जेक्ट से नेक्स्ट आईएनटी मेथड का यूज करके एक इंटीजर का इनपुट ले ले रहा हूं। अब यहां पे मैं इफ नहीं यूज कर रहा हूं, मैं यूज कर रहा हूं switch case. तो मैं लिखता हूं स्विच नम परसेंट टू, इसी को मुझे चेक करना है, ओके। ये एंड हो गया स्विच का, एंड ऑफ स्विच। अब यहां पे मैं लिखता हूं केस, देखिए अगर एन परसेंट टू करने पे जीरो आ रहा है वैल्यू, इसका मतलब है कि अगर, अगर नम में दो से डिवीजन ऑपरेशन करने पर रिजल्ट जो है ना वो जीरो आ रहा है, तो ये जो बेसिक ऊपर में मैंने कमेंट लाइन में लिखा है कि कोई भी नंबर इवन होगा अगर उस नंबर में दो से डिवीजन ऑपरेशन करने पर रिजल्ट जो है ना वो जीरो आए। तो चलो जीरो आ गया, तो मैं यहाँ पे मैसेज दे देता हूँ system dot out dot print L N आपका जो नम का वैल्यू है वो क्या है भाई, वो इज एन इवन इंटीजर। उसके बाद देखिए यहाँ ब्रेक लगाना बहुत ही नेसेसरी है, इट इज मस्ट। अगर आप यहाँ पे ब्रेक नहीं लगाएंगे ना तो फिर आगे के केस में वो चला जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लगा दिया। अब केस वन मतलब कहने का है कि अगर नम के वैल्यू में दो से डिवीजन ऑपरेशन परफॉर्म करने पर रिजल्ट वन आए, अगर ऐसा हो तो मैं मैसेज दे दे रहा हूं system dot out dot print L N, जो नम का वैल्यू है वो क्या है, इज एन ऑड इंटीजर। और यहाँ पे भी सपोज मैंने ब्रेक लगा दिया, हालांकि देखिए यहाँ पे ब्रेक लगाना जो है ना वो कोई नेसेसरी नहीं है, मैं अभी उसको ही मॉडिफाई करके दिखाऊंगा आप लोगों को, लेकिन चलिए फिलहाल मैंने यहाँ पे ब्रेक लगा दिया। अब इस फाइल को मैंने सेव कर लिया और अब मैं कमांड प्रॉम्प्ट पे आके Java C test dot Java लिख के इसको कंपाइल करवाता हूँ। ब्लैंक आया मतलब कोई भी एरर नहीं है, कोई बात नहीं, जावा टेस्ट। अब देखिए मैं डालता हूँ यहाँ पे मान लिया जाए फाइव थ्री हंड्रेड सेवेंटी नाइन, जो कि निश्चित रूप से एक ऑड इंटीजर है। देखिए मैसेज आ रहा है कि three seventy nine is an odd integer. जबकि अगर मैं थ्री फिफ्टी फोर डालता हूँ तो ये एक इवन इंटीजर है, तो मैसेज आ रहा है three fifty four is an even integer. अभी एक चीज ध्यान देना है, अगर मैं यहाँ पे ब्रेक नहीं लगाता हूँ तो देखिए लास्ट, अगर आपके switch case में आप लास्ट केस में ब्रेक नहीं लगाते हैं ना तो कोई बात नहीं, क्योंकि उसके आगे तो कोई केस नहीं। चलिए इसको ही मैंने मॉडिफाई करके सेव कर लिया और अगेन मैं कंपाइल करवा लेता लेता हूँ इसको। अब देखिए मैंने कंपाइल करवा लिया। अब मैं इसको एग्जीक्यूट करवाता हूँ किसी दो नंबर के साथ। मान लिया पहला नंबर मैंने डाला 233, तो ये एक ऑड इंटीजर है, मैसेज आ रहा है कि 233 is an odd integer. Okay, दोबारा मैं एग्जीक्यूट करवाता हूँ कोई इवन इंटीजर के साथ, 588 मैंने डाला, 588 is an even integer. Okay, यहाँ पे अगर आप चाहें ना, जैसे देखिए केस जीरो है, केस जीरो है तो आपने क्या प्रिंट करवाया, इवन इंटीजर। केस वन अगर आप नहीं लिखते हैं तो कोई बात नहीं, आप यहाँ डिफॉल्ट लिख दीजिए। इसका मतलब है कि दिया गया जो जो नम परसेंट टू एक्सप्रेशन है उसका जो रिजल्ट है ना वो जीरो के अलावा कुछ भी है, चूंकि मैंने केस जीरो ही लिखा है, मतलब जितना भी केसेस है उनको छोड़ के बाकी जो भी है, मतलब एल्स अदरवाइज, तो ऑड इंटीजर प्रिंट कर दो, इसका ये मतलब हुआ। अब इसको मैंने सेव किया। अब देखिए मैं दोबारा से इसको कंपाइल करवाता हूँ, Java C test dot Java और यहाँ पे जावा टेस्ट। अभी देखिए 124 एक इवन इंटीजर है, जबकि 189 एक ऑड इंटीजर है। आप अगर चाहें, सपोज आप यहाँ पे केस वन लिख सकते हैं, मतलब इसका है कि अगर नम के वैल्यू में दो से डिवीजन ऑपरेशन करने पर रिमाइंडर वन आता है तो उस केस में नम का जो वैल्यू है ना वो ऑड है।
ब्रेक कर दिया। और नहीं तो इसका मतलब है, देखिए नहीं तो अब वन नहीं है, इसका मतलब है कि वो ज़ीरो ही होगा, तो इवन इंटीजर ऐसा मैंने लिख दिया, इसको, इसको भी सेव कर दिया। ये देखिए लिखने का जो अलग अलग स्टाइल है ना, वो मैं बताना चाह रहा हूँ आप लोगों को। Java C test dot Java, और अब देखिए जावा टेस्ट। अभी मैं कोई दो इंटीजर डालता हूँ, मान लीजिए सिक्स सिक्स सेवेंटी एट मैंने डाला, एक इवन इंटीजर है उसके लिए इवन इंटीजर आ गया मैसेज, और अगर फोर फिफ्टी फाइव मैंने डाला तो देखिए ऑड इंटीजर आ रहा है। ठीक है, तो इस तरह से आप लोगों ने आज के इस वीडियो सेशन में सीखा कि कैसे आप switch case का स्टेटमेंट करके जावा में किसी भी लिए गए इनपुट इंटीजर को चेक कर सकते हैं कि वो इवन है या ऑड है, जहां जो मैंने हाईलाइट किया पोर्शन वो बेसिक लॉजिक है। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और जो लोग चैनल में भी नए नए आए हैं प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि जो भी वीडियो मैं नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि जो भी वीडियो मैं पब्लिश करूं, अपलोड करूं, उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks, thanks a lot.